नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ साबूदाना की टेस्टी खीर। sabudana ki kheer बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होता है और खाने में उतना ही टेस्टी लगती है। साबूदाना की खीर बनाने के लिए मैं साबूदाना को ले ली हूँ। ये छोटे वाला साबूदाना है, ये मोतियों की तरह देखने में लग रही है और इसका खीर जो है ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। मैं साबूदाना को दो तीन पानी से अच्छे से इसे साफ़ कर ली हूँ। दूध को मैं हम गर्म कर लेते हैं। दूध को आप अच्छे से इसे उबलने दें। दूध आपको अच्छे से उबलेगी तो साबूदाना का जो खीर है ये बहुत ही जल्द बनकर तैयार हो जाएगा। दूध हमारी उबल रही है। अब मैं इसमें साबूदाना को डाल देती हूँ। आप धीरे धीरे करके साबूदाना को डाल दें। अक्सर हम सभी sabudana ki kheer जो है इसे उपवास में बनाते हैं। इसे आप अच्छे से चलाते रहें। आप इसे अच्छे से नहीं चलाएंगे तो आपका जो ये साबूदाना है ये बर्तन में चिपक जाएगी। इसे आप बार-बार चलाते रहें, क्योंकि ऐसे भी तो साबूदाना चिपचिपाहट होता है और ये बनने के बाद तो और ही चिपचिपाता है। इसे साबूदाना को आप अच्छे से इसे मिलाते रहें। ऐसे भी साबूदाना का जो खीर है ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे बहुत लोग पसंद भी करते हैं और इसे अक्सर तो पर्व में ज़्यादा इसे खाना पसंद करते हैं। मैं हम साबूदाना में मैं चीनी को डाल देती हूँ। चीनी आप अपना अनुसार ले सकते हैं, कम ज़्यादा करके। मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। हमारा लगभग साबूदाना जो है ये पक गई है। अब मैं इसे चेक कर लेती हूँ कि पका है या नहीं। हमारा साबूदाना जो है ये पक गई है। थोड़ी देर और इसे मैं पका लेती हूँ और गैस को हम मिलाकर बंद कर देते हैं। आप सभी से बात करते करते हमारा sabudana ki kheer बनकर तैयार है। अब मैं इसे परोस लेती हूँ। ये देखने में लग रही है ना कितना टेस्टी और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मैं आशा करती हूँ कि हमारी ये छोटी सी कोशिश आप सभी को बेहद पसंद आई होगी। तो आप सभी मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहें। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। तो मिलती हूँ आप सभी से कल नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।